वो तो चूतिया है यार, ये क्या साला कुछ भी करता है दिखाने के लिए। उतर तेरी माँ की तेरी, तेरे को पता है गांडू कि मैं मेरे भाई का बहुत बड़ा फैन हूँ।
मुन्ना भाई MBBS, Munna भाई MBBS, Munna भाई।
नमस्कार, मेरा नाम है Sandeep Bacche और मैं एक ऑटो रिक्शा ड्राइवर हूँ। पर प्यार से लोग मुझे, जैसे आप देखोगे कि मुन्ना भाई ऐसे से बोलते हैं। मैं आपको बताना चाहूँगा मेरा स्टोरी क्या है। इस लाइन में मैं पिछले 18 साल से रिक्शा लाइन में हूँ और मैं एक नॉर्मल घर से बिलोंग करता हूँ, गरीब घर से। sanju baba के साथ रिलेशन ऐसा है कि एक टाइम था कि जब मेरी माँ को बीमारी थी, बहुत बड़ी तकलीफ थी, तो उस टाइम मुझे किसी ने हेल्प नहीं किया था। जैसे आप सभी जानते हैं कि वो पाली पे रहते हैं इंपीरियल हाइट्स में। उस टाइम सुनील दत्त साहब थे और उसका नरगिस दत्ता फाउंडेशन जो है, तो काफ़ी सारे लोग वहाँ पे मदद मांगने जाते थे, मैं भी हेल्प मांगने जाता था। उस टाइम मेरा गुड लक अच्छा था कि मुझे 2 बार sanju baba मिले और मुझे उन्होंने काफ़ी सारी हेल्प की मेडिसिन के लिए। ऑलमोस्ट 8 महीना मुझे मदद किया। उस मदद से मैं इतना इंस्पायर हो गया कि मैं उनको फॉलो करने लगा, उनके पिक्चरें देखने लगा, जो भी अच्छे बुरे वक्त में मैं उनको साथ देने लगा। और मैं ये सबको कहना चाहूँगा कि जब संजय दत्त जेल में था तो मैं उसका वही बड़ा फ़ैन हूँ। जब मैंने 3.5 साल चप्पल नहीं पहना था, उसका रीज़न ये है कि मैंने जैसे पहले बोला कि मेरी माँ के लिए sanju baba ने बहुत हेल्प किया था, तो मैंने मन्नत रखी थी कि जब तक sanju baba अपनी पूरी सज़ा काट के बाहर नहीं आएगा, मैं अपने पैर में चप्पल नहीं पहनूंगा। जेल से आने के बाद संजय दत्त ने सबसे पहले मुझे घर पे बुलाया चाय पीने के लिए। उसका कारण ये है कि sanju baba ने काफ़ी लोगों के ज़रिए मेरे बारे में सुना था, मीडिया के ज़रिए, पेपर के ज़रिए, कि आपका एक बहुत बड़ा फ़ैन है ऑटो रिक्शा ड्राइवर, तो वो बिना चप्पल का है और आपको बहुत लाइक करता है, आपको बर्थडे को फ्री सर्विस, जैसे 29 जुलाई है, संजय का बर्थडे है, तो पूरा दिन मैं फ्री सर्विस देता हूँ। रिसेंटली अभी रमजान ईद गई, दिवाली, क्रिसमस, हर कास्ट का जो त्यौहार आता है मैं फ्री सर्विस देता हूँ। और जब ये sanju baba को पता चला कि मेरे बर्थडे को ये फ्री सर्विस देता है या अदर जो एक्टिविटी करता है, बट वहाँ पे सबसे बड़ा पोस्टर उनका रहता है, तब उन्होंने मुझे पर्सनली घर पे चाय पे बुलाया और जो रिस्पेक्ट दिया, क्योंकि जब जिस दिन उनका कॉल आया मुझे कि दूसरे दिन हम आपसे मिलना चाहते, तो मैं बहुत एक्साइटिंग था कि आप सोचोगे नहीं कि मानोगे नहीं कि मैं उस पूरी रात भर सो नहीं पाया। दूसरे दिन जब मैं संजय के घर पे गया तो मैंने गाड़ी को पूरा गुलाब से सजाया था, गाड़ी को बैनर लगाए थे, welcome to home you bottom of my heart, ऐसे जो बोलते वो लिखा था। और जब संजय ने मुझे गले मिला है तो आप वो लम्हा याद करो कि यार जिसको हम फॉलो करते, जो मेरा आइडल है, जिसको मैं गॉड मानता हूँ, उस गॉड ने मुझे गले मिला है। मैंने उनके पैर छुए और जो मैं गिफ्ट लेके गया था उनके लिए, तो उन्होंने गिफ्ट एक्सेप्ट किए। तो बहुत सारी ऐसी बातें जो है आज मुझे छोटा भाई मानते हैं, तो मुझे बहुत प्राउड फील हो रहा है कि वो सबसे बड़ा फ़ैन मुझे मानते हैं।
तो Sandeep सर, जब फर्स्ट टाइम जब ऐसा पता चला कि संजय दत्त को सजा हो गई है, वो जेल जाने वाले, तो आपका रिएक्शन कैसा था?
हाँ,
कितने इमोशनल हो गए थे आप?
इमोशनल तो बहुत हो गया था भाई, क्योंकि मैं रिक्शा ही चला रहा था और FM में एक्चुअली ऐसा ये किया कि संजय दत्त को आज 93 बॉम्ब ब्लास्ट के एक्ट के ज़रिए सज़ा हुई। सच बता रहा हूँ, एज अ फ़ैन बहुत दुख हुआ।
ऐसा लगा कि यार क्या यार, मिस ये एक्सेप्ट तो करना तो है, क्योंकि आज नकल सज़ा होने वाली थी, लेकिन इतनी बड़ी सज़ा लगेगी ये कभी सोचा नहीं था सपने में भी। और जब ऐसा वो FM में सुना तो मैंने कंफर्म किया नेट पे जाके कि गूगल पे जाके कि ये सच है। तब जब ऐसा लगा कि ये सज़ा हुई तो बहुत बहुत दुख हुआ यार कि यार जिसको मैं गॉड मानता हूँ, जिसको फॉलो करता हूँ, इसको सज़ा हुई, ठीक है होने तो वाली थी, लेकिन एज अ फ़ैन मुझे बहुत दुख हुआ। और उस दिन गाड़ी चलाने कोई मूड नहीं किया, काफ़ी सारे कस्टमर को रिजेक्ट किया, हालांकि वैसा मैं कुछ करता नहीं, लेकिन बहुत दुख हुआ यार क्योंकि अपना भाई जेल में जाने वाला था। उसके बाद वो लम्हा याद आने लगा कि अभी कोर्ट ने तो सज़ा सुना तो दी है, बट ये भाई साहब को अभी कल या परसों तो जाना पड़ेगा। तो बहुत दुख हुआ यार, मेरे लिए बहुत सैड दिन था पूरा दिन।
अच्छा सर, आप जैसे सज़ा तो हो गई, फिर रिक्शा में आते हैं कुछ लोग, जैसे कोई पैसेंजर ने बोल दिया कि उसको तो क्या अच्छा हुआ सज़ा हुआ, वो है टेररिस्ट, ऐसे कभी कुछ ऐसा वाक्य सुनने मिला?
या हाँ, होता है, होता है, कई बार ऐसा हुआ। क्योंकि क्या होता है ना, जैसे मैं संजय का फ़ैन हूँ, ऐसा हर बंदे की अलग अलग अपने अपनी फ़ैन फॉलोइंग होती है। काफ़ी सारे लोग उस टाइम मेरे गाड़ी में या अभी भी कभी कभी बैठते हैं तो बोलते हैं अरे क्या यार तू उसको फॉलो करता है, उसका फ़ैन है, वो तो टेररिस्ट है। लेकिन मैं उनको बोलता टेररिस्ट उसको ऊपर सिक्का नहीं लगा था, वो खाली इन्वॉल्व था, वो उसके ऊपर डायरेक्ट लगा था और उसने पूरी सज़ा काट के बाहर निकला है। उसके बावजूद भी कुछ कुछ कस्टमर बिना मतलब कैसे खुजाते ना, जैसे मेरे लैंग्वेज में बोल रहा हूँ कि चलो इसको थोड़ा भड़का दे, तपा दे इसको ज़रा, तो मैं उसको उतर तेरी माँ की तेरी, तेरे को पता है गांडू कि मैं मेरे भाई का बहुत बड़ा फ़ैन हूँ और ये संजय का सबसे बड़ा फ़ैन है, तुझे दिख रहा है फोटोग्राफ के जरिए, मेरे बोलने के जरिए, गाड़ी के फोटो लगाए, उसके बावजूद भी तू जानबूझ के अगर वो खुजा रहा है तो मुझे सताने की तरह है ना। तो काफ़ी सारे लोग हैं, मैं ऐसे उन लोगों को उतार देता हूँ। इनकेस काफ़ी सारे इतने लोग हैं जो मेरे FB पे भी ब्लॉक है। तो मैं ऐसे चाहूँगा कि हर फैन की अलग अलग फॉलोइंग है, जैसे सलमान की फॉलोइंग अलग है, संजू बाबू की अलग है, तो बस उनकी दिल की कदर करो। यार एक्टर है वो तो अपनी लाइफ VIP जीता है, उसको ये भी नहीं पता कि फ़ैन बाहर क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा है। पर एज अ फ़ैन आपको पता है कि ये सलमान का फ़ैन है तो उसको मत चढ़ाओ, या मैं संजू बाबू का फ़ैन हूँ तो गलत निगेटिव थॉट मत बोलो हमारे सामने, तो ऑब्वियसली हमसे भी वैसा रिएक्शन मिलेगा आपको।
तो आप उतार देते हो मतलब रिक्शा?
काफ़ी सारे लोग को उतार दिया है, वो लोग ऐसे बोलता है अरे सर सॉरी सॉरी, बोले नहीं है सॉरी नहीं, सुकीला माफ़ी नहीं है यार, उतार डाला वाटा।
अच्छा, तो अभी जब आपने ट्रेलर देखा, जो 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 सीन्स है उसमें, जैसे जेल में बाबा है, वो सीन्स दिखा है, तो वो देखने के बाद कुछ आपको ये हुआ कि बाबा ने कितना कठिन हुआ रहेगा?
हाँ, जो सीन दिखाया गया। हाँ, क्योंकि ट्रेलर में मुझे पर्सनल पास दिया गया था राजू कुमार हिरानी के सर की तरफ से। मैं ट्रेलर में गया था, PVR में लॉन्च हुआ था, उससे पहले टीज़र देखा था। तो ट्रेलर में मैंने जब देखा कि एक सीन है जो बाथरूम का टॉयलेट का सीन दिखा है, जो पॉट में से पोटी पूरा बाहर आता है और वो बोलता दादा पॉट से पानी आ रहा है बचाओ बचाओ। तो ये रियल लाइफ के, ये जो बायोग्राफी है रियल लाइफ के ऊपर है जहाँ तक मुझे पता है। तब मुझे ऐसे एहसास हो रहा कि sanju baba ने अंदर, हालांकि मीडिया के जरिए हमने सुना, कई बार उनके इंटरव्यू के जरिए सुना, वो अंदर प्लास्टिक बैग बनाते थे या RJ का काम करते थे एज ए एंटरटेनमेंट। लेकिन कुछ कुछ हमने जैसे देखा कि वो पॉट से गंदगी आ रही है, वो खड़े होकर खड़े खड़े उनको ऐसे सोने को लग रहा है। और काफ़ी सारे sanju baba के इंटरव्यू मैंने देखा था और पढ़ा था कि उनको आज भी वो घर में वो डर बैठा उनके दिल में कि आज भी वो घर में से ऊपर पैर, छोटा बच्चा कैसे ऊपर पैर करता है योगा के लिए अपन करते, तो आज भी वैसे सोते। तो कहीं ना कहीं ये दिल में रह जाता है कि यार एक आदमी एक सजा काट के आने के बावजूद भी वो आज उसको वो आदत अभी तक गई नहीं, तो कहीं ना कहीं थोड़ा निराशा हुई।
अच्छा, sanju baba से क्या क्या सीखने मिला आपको, मतलब एज अ फैन उनके रह के कैसे?
sanju baba से ये सीखने लगा, जैसे मुन्ना भाई में जो डायलॉग है, नो भाईगिरी ओनली गांधीगिरी। अच्छा, ये जो स्लोगन है ना, नए भाईगिरी ओनली गांधीगिरी, ये पिक्चर तक अच्छा है यार, रियल रोड तक। आप एक्चुअली रोड पे चलोगे ना तो ये पहले भाईगिरी चलते, बाद में गांधीगिरी चलते। बट मूवी देखने के बाद मैंने sanju baba की मूवी लगे रहो मुन्ना भाई और मुन्ना भाई MBBS मेरे हिसाब से 25-25 बार मैंने गेटी गैलेक्सी में देखी है। फर्स्ट से सेकंड शो काफ़ी बार भी देखी। उससे हमारे लाइफ में ये चेंज हुआ कि लोग मुझे मुन्ना भाई SSC बोलने लगे। मेरे क्वालिफिकेशन 10th standard है इसके लिए SSC, और मुन्ना भाई इसके लिए फ़ैन हो उसके लिए। तो उससे चेंजेस इतना है कि हम लोगों से शांति से बात करने लगे। पर सीधी बात है, जो शांति से बात करेगा उसके शांति, जो भाईगिरी से बात करेगा उससे भाईगिरी। बट जितना हो सके उन स्लोगन को फॉलो किया कि नो भाईगिरी ओनली गांधीगिरी, जितना प्यार बढ़ाओगे उतना प्यार मिलेगा। ये sanju baba से सीखा है।
अच्छा, आपके साथ कभी ऐसा हुआ कोई आ रहा है और बोल रहा है कि सर एक सेल्फी दे दो ना, सर ऑटोग्राफ दे दो ना?
काफ़ी बार ऐसा हो चुका है। sanju baba का फ़ैन हो वो बात भी अलग है। और मैं खुद मैं बोलना चाहूँगा कि मैं 11 टाइम अवार्ड विनर हूँ, CNN IBN, रोटी क्लब का, महानगर गैस का, जायंट ग्रुप का, we care foundation का। तो मैं कई बार पेपर में आया हूँ, TV में आया हूँ, जैसे OMG है मेरा इंडिया, आज की रात ज़िंदगी, सत्यमेव जयते, सबसे स्मार्ट कौन, तो इन सब चीज़ों में आया। तो काफ़ी सारे लोग मेरे अच्छे काम से इंस्पायर होके। अच्छा, मैं और एक बात बताना चाहूँगा, मैं हर संडे कैंसर पेशेंट को ब्रेकफास्ट देता हूँ। फिर अपने गाड़ी में सीनियर सिटीजन अपंग लोग, उनको खाली 10 रुपया है। अगर कोई प्रेग्नेंट वुमन हॉस्पिटल जा रही है या हॉस्पिटल से घर जाइए, उसके लिए पैसे नहीं है। रमजान ईद है, दिवाली है, sanju baba का बर्थडे है या क्रिसमस है, हर कास्ट का जो त्यौहार आता है कैलेंडर में, और स्पेशली sanju baba का बर्थडे, तो उस दिन मेरे कस्टमर को पूरे दिन गाड़ी फ्री रहती है और फ्री रहती है। गाड़ी को पूरा गुलाब से सजा, जैसे sanju मूवी अभी आ रही है 29 जून को, तो मैं पूरा गाड़ी को गुलाब से सजाने वाला हूँ। और मैं फर्स्ट डे फर्स्ट शो देखने जाऊँगा। शो से छूटने के बाद छोटे मोटे जो इंटरव्यू चलेंगे, उसके बाद मेरे कस्टमर को तब से लेके रात तक फ्री सर्विस दूंगा।
अच्छा, जब sanju baba बाहर आए थे जेल से छूटकर, तो ऐसा ऐसा सुनने मिला कि आपसे भी मिले वो पर्सनली आप?
हाँ, sanju baba जब जेल से छूट के आए तो मुझे उन्होंने घर पे बुलाया था। तो मैं शौक हो गया कि यार संजय तो मुझे घर पे बुलाया। तो उन्होंने कहीं से मेरे बारे में सुना था, एक रिक्शा वाला आपका बहुत बड़ा फ़ैन है और आपके लिए बिना चप्पल 3.5 साल से घूम रहा है। तो sanju baba मुझे बोला कि मैंने काफ़ी सारे लोगों से आपके लिए सुना है, तो प्लीज़ आप आइए, कल हम आपसे मिलना चाहते हैं। तो जब बाबा ने हमें मिलने बुलाया तो मैं 3 दिन बांद्रा में फ्री सर्विस रखा था बाबा आने की खुशी में। गाड़ी को पूरा गुलाब से सजाया था और बस उनको गए गले मिले। पहले तो उनको पैर छुआ मैंने, उनके गले मिला, उनके लिए कुछ छोटे मैंने गिफ्ट लेके गए थे जो इतने बड़े नहीं थे, लेकिन एज अ फ़ैन एक छोटा भाई के हिसाब से उन्होंने मुझे वो गिफ्ट एक्सेप्ट किए और मुझे अच्छा लगा कि मेरे भाई ने मेरे गिफ्ट एक्सेप्ट किए। और जो स्पेशली सबसे पहले मुझे मिलने बोला, सबसे पहले मुझे क्यों मैं ये बोला कि कॉमन मैन में मुझे मिलने बोला। उससे पहले सलमान भाई, शाहरुख खान, बड़े बड़े लोग, मिका सिंह सब आके गए थे, शिल्पा शेट्टी सब आके गए थे। और कॉमन मैन में एज अ फैन सबसे पहले मुझे बोला, तो मेरे लिए प्राउड मोमेंट, लाइफ टाइम का अचीवमेंट है।
जी, क्या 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 कुछ बातचीत हुई अगर आप शेयर करना चाहोगे?
बातचीत तो बहुत की उन्होंने, फिर उन्होंने उनके घर पे मुझे लेके गया ऊपर और उन्होंने मुझे बोला कि यार मैंने बहुत सुना है तेरे बारे में, ये सब क्यों करता हूँ। तो मैंने उन्हें स्टोरी बताई कि मेरी माँ जब बीमार थी तो आपने मुझे मेडिसिन के लिए हेल्प किया था। तब उन्होंने मुझे बोला अरे तू पागल है कैसे, तुम बहुत सारे लोगों को हेल्प करते हैं और याद भी नहीं रहते कितने लोगों को मदद किया नहीं किया। मैंने बोला सर यही तो एक पहचान होती है ना बिगेस्ट फैन की, कि आपने हमारे लिए जो भी किया, भले आपकी नज़र में थोड़ा, लेकिन मेरे लिए वो बड़ी बात थी, क्योंकि एंड मोमेंट में किया था, ऐसे मोमेंट में किया था कि अपनों ने भी नहीं साथ दिया था। और इसके लिए मैंने आपके लिए 3.5 साल चप्पल नहीं पहनी थी। तो वो बहुत शौक हो गया और खुश हो गए। 2 बार उसने मुझे गले मिला, तो मेरे लिए यार मेरा आइकॉन जादू की झप्पी तो बहुत बड़ी बात है यार।
जादू की झप्पी। अच्छा, वो जो 3.5 साल आपने चप्पल नहीं पहने वो क्या था, अगर आप पूरा अच्छे से अगर बताना चाहो।
वो 3.5 साल मैंने चप्पल इसके लिए नहीं पहनी कि जब मेरी माँ 2001 में बीमार थी तब काफ़ी सारे लोग जैसे दिलीप कुमार साहब है, बाद में सलमान खान सर है, sanju baba है, उनके घर पे काफ़ी सारे लोग आज भी मदद के लिए जाते हैं, तो मैं भी जाता था। तो मुझे बाई चांस मेरा गुड लक इतना अच्छा था तो मुझे sanju baba मिला और उन्होंने मेरे माँ के लिए 8 महीने हॉस्पिटल के लिए मेडिसिन दिया। तो वो लम्हा मेरे लिए बहुत बड़ी बात थी भाई। 2001 में वो मुझे 1200 रुपये दिए, 1000 रुपये दिया, लेकिन वो टाइम बहुत बड़ा था। तो इसके लिए मैंने मन्नत रखा था और उनको फॉलो करता हूँ कि जो भी उनके पीछे ही देखता हूँ उनसे रिलेटेड, भले बाबा उसमें नहीं लेकिन उनसे रिलेटेड या फिर उनका कुछ गेट अपीयरेंस है वो भी मूवी उनको देखता हूँ। और that is the reason, वही रीज़न है कि मैंने 3.5 साल मन्नत रखा था, चप्पल नहीं पहना था। उसके बीच में मुझे काफ़ी सारे रेडियो वाले ने मेरे मजाक किए, काफ़ी सारे लखानी शूज़ दिल्ली से उन्होंने मुझे कॉल किया था कि हम आपके साथ ऐड करना चाहते हैं। तो मैंने बोला ठीक है सर, ऐड करेंगे आपके साथ, जरूर करेंगे। तो उन्होंने बोला कि हम आपको 20,000 देंगे। एक रिक्शा वाले के लिए 20-30 हज़ार बहुत बड़ी बात है यार। तो मैंने बोला हाँ सर करेंगे, आपके साथ ऐड करेंगे। तब उन्होंने बोला आपके शूज़ पहनने पड़ेंगे। मैंने बोला नहीं यार शूज़ तो नहीं पहनूंगा। उन्होंने बोला क्या प्रॉब्लम क्या है, हम आपको पैसा देंगे। बोला नहीं शूज़ नहीं पहनेंगे क्योंकि मेरा कोई अपना अंदर है और मैंने कुछ ऐसा मन्नत रखा कि जब तक वो आएंगे ना मैं चप्पल नहीं पहनूंगा। मैंने उनका नाम नहीं बताया था कि मैं sanju baba के लिए ऐसा कर रहा हूँ। तो उन्होंने बोला हमको 50,000 देंगे, 60,000 देंगे। मैंने बोला भाई तू पैसे की लालच मत कर, तू 10 लाख देगा फिर मैं चप्पल नहीं पहनूंगा। फिर उन्होंने बोला हम लोग लखानी शूज़ से बोल रहे हैं या फिर कोई रेडियो वाले बोल रहा है कि हम आपका देखना चाहते थे कि आप पैसे के लालच से शूज़ पहनोगे या चप्पल पहनोगे। भाई मैंने लेकिन नहीं पहना। बात पैसे की नहीं है, लेकिन जिसके लिए जान अगर कुछ मन्नत मांगी है तो उसके लिए जान भी दे सकते हैं यार। तो उसके लिए मुझे आज बाबा का सबसे बड़ा फैन माना जाता है इसके लिए।
अच्छा, घर पे कुछ ऐसा नहीं हुआ कि क्यों आप ऐसे कर रहे हो, मतलब जैसे घर से
हाँ हुआ ना, हुआ ना। घर में तो ऐसे भी साले पागल समझते हैं यार मेरे को घर वाले कि 3.5 साल मन्नत रखना यार, आज आज होता है ना कि आज अभी 2 दिन के बाद वट सावित्री आती है, करवा चौथ आती है, जो भी है, तो पेड़ को ऐसे फेरी मारते, एक दिन रहता है, 2 दिन रहता है। अपने माँ बाप के अपने बीबी के लिए कोई नहीं करता यार। तो 3.5 साल, ये बात मुझे बाबा ही बोला, 3.5 साल चलो तो, लेकिन मुझे ऐसा लगता है ना कि किसी के लिए करो, प्यार करो तो पूरा करो, दुश्मनी करो तो पूरा करो। तो मेरा ऐसा मानना है हमने प्यार किया है तो लाइफ टाइम करेंगे।
वही घर पे से क्या क्या क्या।
घर पे, हाँ अच्छा सॉरी, घर पे से ऐसा रिएक्शन आता है कि आप चप्पल पहनो, आपके पैर को लग जाएगा तो तकलीफ होएगी, तो गाड़ी चलाने दिक्कत आएगी। तो मैं उनको बोलता था नहीं मैं एक बार गाड़ी में बैठता हूँ तो उतरता नहीं है। फिर भी मेरे वाइफ मेरे बच्चे तो उनको तो फिक्र होती है ना, अपना आदमी बिना चप्पल का जा रहा है, कहीं लग गया, क्या हो गया, फिसल गया। लेकिन मैंने भी नहीं माना कि नहीं यार मैंने मन्नत मांगा तो मैं नहीं चप्पल पहनूंगा। तो शायद वो लोग भी समझ गए नहीं एड़ा यार ये तो अपनी बात सुनेगा नहीं। तो वो बोलते गए और मैं वो उस पर अटकते गया कि मैं नहीं चप्पल पहनूंगा। होता ना कि बोलने वाले बोलते रहेंगे, लोगों का काम है कहना, बस अपना अपना काम करते चलो।
अच्छा, आपके रिक्शा दोस्त में जो है उन्होंने कभी ऐसा बोला कि क्या यार अभी?
बोला दोस्त लोगों ने बहुत बार ऐसा कि आप क्यों इतना उसका फ़ैन हो, तो वही स्टोरी एक्चुअली सब दोस्तों को पता है ये स्टोरी, बट मेरे दोस्तों को उसके बाद में ये प्राउड होता है कि sanju baba का फ़ैन होने के बावजूद ये अलग एंगल से भी पॉपुलर है, अच्छे काम से मुझे अवार्ड मिले, तो मेरे दोस्त मेरे पार्टी बीटी में आते, एंजॉय करते, तो उन्होंने भी एक्सेप्ट किया चलो यार ये भी अभी sanju baba का फ़ैन है तो ये तो बोलने से मानेगा नहीं, इसलिए अभी वो भी एडजस्ट करते हैं।
अच्छा सर, क्या क्या और sanju baba के फैन होने के अलावा और आप जो एनजीओ के लिए काम करते हैं अगर वो बताना चाहोगे?
हाँ, मैं जैसे मैंने बोला कि जो कैंसर पेशेंट होते हैं और जो बुजुर्ग लोग होते हैं, हर संडे 2 जगह 400-400 रुपये का मेरी तरफ से नाश्ता जाता है। सीनियर सिटीजन को स्मॉल डिस्टेंस जो मिनिमम फेयर है 18 रुपया, सो मैं उन खाली 10 रुपीज़ लेता हूँ। और अगर किसी को हॉस्पिटल जाना है, प्रेगनेंट वुमन है या फिर कोई इंजर्ड है, तो उससे मैं पैसा नहीं लेता हूँ, फ्री सर्विस देता हूँ। और रमज़ान ईद है, दिवाली है, उनके लिए मैं सब फ्री। ये सब मैंने sanju baba से सीखा है कि जितना प्यार बांटोगे उतना प्यार मिलेगा।
अच्छा, एक लोग कहते हैं ना कि यार ये तो फेम के लिए कर रहा होगा, ये तो मतलब ऐसे ही दिखाने के लिए कर रहा है, हाँ, तो ऐसा कभी कुछ कॉम्प्लीमेंट मिला?
हाँ, दिखाने के लिए कर रहा हूँ। नहीं होता है, बहुत सारा होता है। काफ़ी सारे लोग बोलते हैं अरे जैसे हमारी लैंग्वेज में रिक्शा वाला, अरे वो तो चूतिया है यार, ये क्या साला कुछ भी करता है दिखाने के लिए। लेकिन मैं जैसे बोला ना, लोगों का काम है कहना, कुछ तो लोग कहेंगे तो बोलते रहेंगे। अपन अपने टारगेट के फोकस करो, हम जो कर रहे हैं अपने को पता है ना, अपने को अच्छा लग रहा है ना। और सबसे बड़ी बात, जिसके लिए किया उसको पता, उसने घर पे बुला के ब्लेसिंग दिया, शाबाश की दिया, तो बाकी तेल लगाने गए यार, अपन अपना घर तो अपन चलाते, अपने sanju baba की वजह से चलता है, तो दुनियादारी के तेल लगाने, तो बस I am happy.
अच्छा, तो रणबीर कपूर को लेकर के कितने आप?
रणबीर कपूर को लेकर तो बहुत एक्साइटिंग हूँ भाई, क्योंकि फर्स्ट थिंग तो बोलना चाहूँगा कि बाबा बाबा है, बाबा की जगह कोई ले नहीं सकता। बट एज अ बायोग्राफी As a actor Ranbir Kapoor ने जो काम किया है ना, वो मानना पड़ेगा। अगर sanju baba 100 है तो 99% रणबीर कपूर ने काम किया। वही लुक, वही चलने का स्टाइल, वही फ्रेंच कट रखा है और वही जो पिक्चर में जो ट्रेलर में दिखाया गया है, तो माइंड ब्लोइंग। और उन्होंने बहुत मेहनत किया, जो ड्रग्स एडिटर उसको दिखाया, उसके बाद बॉडी बनाया, जो उनके डायलॉग बोले, साउंड में जो उनको एकदम फेस टू फेस लुक बनाया गया, तो मानना पड़ेगा उसकी मेहनत को, खाली कैमरे को ना, उसकी मेहनत, बहुत मेहनत किया रणबीर कपूर ने और उसकी मेहनत का फल हम लोग ट्रेलर में देखा, टीजर में देखा। और राजकुमार हिरानी जैसा डायरेक्टर और विधु विनोद चोपड़ा जैसे प्रोड्यूसर, तो इनकी मूवी हमने देखी है पीके, लगे रहो मुन्ना भाई, मुन्ना भाई 3 इडियट, ये तो माशाल्लाह ये तो 500 करोड़ पार कर गया यार।
क्या बात है। कभी संजय दत्त ऐसा हुआ है कि sanju baba आके आपके रिक्शा में बैठे हैं या फिर?
दो बार बैठे हैं,
अच्छा, तो वो एक्सपीरियंस कैसा था, मतलब कैसे हुआ था वो?
दो बार ऐसे बैठे कि एक बार जैसे मैं उनको घर पे गया फर्स्ट टाइम मैंने, तो मैं उनको पीछे गाड़ी में बैठा के घुमाया था। दूसरी बार मैं एक शो पे गया था, सबसे स्मार्ट सॉरी एक दूसरी बार मैं एक शो में गया था, यारों की बारात, साजिद खान साहब का जी टीवी पे, उसमें अजय देवगन का लेफ्ट में बैठा था, बीच में रितेश देशमुख बैठा और बाद में अभिषेक बच्चन थे, ये सब बैठे। बाद में sanju baba आगे आके बैठा ड्राइवर सीट पे और मुझे बोले चलो अभी मैं रिक्शा चलाता हूँ। तो मैंने भड़क से चाबी निकाल लिया कि भाई ये लोग सेल्फ ना मार ले फोर व्हीलर समझ के और गाड़ी घुसने जाओ पब्लिक में, तो मैंने वो चाबी निकाल लिया। तो मेरे लिए बहुत बड़े एक्सपीरियंस था कि इतना बड़ा आदमी, बॉलीवुड सुपरस्टार, मेगास्टार sanju baba और मेरा भाई, वो मेरे सीट पे, फ्रंट सीट पे बैठा था यार, और मैं बाहर खड़ा था, तो मेरे लिए वो लम्हा यादगार था यार।
अच्छा, आपके ये जो फर्स्ट क्लास बोल सकते हैं रिक्शा, उसके बारे में अगर कुछ बताना चाहेंगे, कैसे, मतलब क्यों ऐसे ये इतने सारे,
हाँ, ये फर्स्ट क्लास रिक्शा इसके लिए मैं ऐसा वेल मेंटेन रखा है कि आज 4-5 लाख रिक्शा है मुंबई में, तो मुझे ऐसा लगता है कि यार हम कुछ अलग सर्विस देंगे। हमारे बाकी के ऑटो रिक्शा वाले बुरे नहीं है, लेकिन ऐसा होता ना, एक बोरी में अगर ये बटाटा या कांदा खराब है तो सबको बोलता है ऐसा बोरी ही खराब है। तो कुछ कुछ गिने चुने रिक्शा वाले की वजह से आज रिक्शा लाइन का नाम काफ़ी सारे दिनों से खराब है। तो हमने ऐसा सोचा कि आज जो हमारे भाई लोग रिक्शा चला रहे हैं वो भी मेहनत कर रहे हैं, हम भी मेहनत कर रहे हैं, समथिंग यूनिक अगर हम सर्विस देंगे तो कुछ तो फर्क पड़ेगा। तो पिछले 1999 से मैं इस लाइन में हूँ और जैसे मैं एक बोला था, मैं टूरिस्ट लाइन में टूरिस्ट डिपार्टमेंट में काम करता था, उसके बस के अंदर का इंटीरियर मेरे माइंड में था और वो इंटीरियर मैंने मेरे रिक्शा में लगाया थोड़ा थोड़ा करके। तो मुझे अच्छा लगता है कि इससे कस्टमर का रिस्पॉन्स अच्छा मिलता है कि वाह भैया आपने गाड़ी बहुत अच्छा बनाया और बहुत अच्छा सर्विस आप दे रहे हो, कंफर्टेबल बैठने के लिए रखा है, वाईफाई है, चाय है, पावर बैंक है, हाँ ये टेलीफोन है, और जैसे वाईफाई है हम कस्टमर को प्रोवाइड करते हैं, टीवी है रात को मूवी लगाते हैं, ये सब कास्ट के भगवान है, चाय है गरम गरम, गरम गरम चाय है, तो ये सब कस्टमर को मिलता है।
अगर आप एक एक बताना चाहोगे क्या क्या? हाँ ठीक है, हाँ। गरम गरम चाय, ये कुछ समझा नहीं।
ये चाय जैसे ये मैं थर्मास में फ्लास्क में चाय रखता हूँ और ये पेपर ग्लास है, तो ये मेरे कस्टमर के लिए मैंने रखा है। तो गरम गरम देखो मेरे गाड़ी से मुन्ना भाई के हाथ की चाय मिले हर सबको।
तो ये मैंने रखी है। तो ये एक अच्छा लगता है कि लोगों को अच्छा लगता है कि वाह यार आप अच्छा सर्विस दे रहे हो। लेडीज लोग के लिए मेकअप बॉक्स है, मिरर है, सैनिटाइजर है, कॉटन बड्स है, टूथपिक है।
करते हैं लोग मेकअप?
नहीं करेंगे तो मैं खुद करता हूँ यार, क्या करेगा, ख़राब होने से अच्छा मैं अपने आप को करता हूँ। तो अच्छा लगता है कि अपन अच्छा सर्विस दे रहे, उससे अपने को बेनिफिट ऐसा है कि लोगों की स्माइल मिलती है, काफ़ी सारे लोग सेल्फी लेते हैं, मेरा ऑटोग्राफ लेते हैं और काफ़ी सारे लोग नंबर लेते हैं, नेक्स्ट राउंड के लिए, नेक्स्ट ट्रिप के लिए मुझे बुक करते हैं। तो मेरा बिजनेस में सेटल है, तो अच्छा लगता है। नहीं क्या होता है ना कि हमारे गुरु से हमने सीखा है, या आजकल 40 साल हो गए बॉम्बे में रिक्शा लाइन में 19 ईयर्स हो गए, तो ये हमने जैसा होता है ना कि बहुत बहुत दुनिया देखी है यार, तो हमने तब सीखा है जितने आप डाउन टू अर्थ रहोगे ना पब्लिक आपको ऊपर देखेगी। और एक बार आप फेम में आते हो ना, जब पेपर में आते हो, ये मीडिया की नज़र में आते हो, ये जब आपका अपना चेहरा जब अपना थोड़ा फेमस हो जाता है ना, तो काफ़ी सारी चीज़ें इग्नोर करनी पड़ती है, अपना पे कंट्रोल करना पड़ता है। कभी कभी होता है यार कोई एड़ा ऐसा कस्टमर मिलता है, ऐसा लगे कि उसको फोड़ दो या तोड़ दो उसको, लेकिन नहीं कर सकते क्योंकि पब्लिक में अपनी इमेज अच्छी बनी है। हाँ, उंगली पकड़ेगा पूरा हाथ खींचेगा, तो कभी कभी अपन भी इंसान है यार, फाइनली अपना भी दिमाग ख़राब हो जाता है, तो उसको प्यार से समझाते हैं। लेकिन जितना हो सके ठंडा जितना रहेंगे उतना अच्छा है, खुद के लिए, खुद की हेल्थ के लिए और अपने बिजनेस के लिए, घर के लिए।
तो आप Sanju first movie first day first show जाएंगे?
हाँ, Sanju first day first show जाऊंगा, बाकायदा रिक्शा को पूरा गुलाब से सजाऊंगा, sanju मूवी के पोस्टर आगे पीछे लगेंगे, लेफ्ट राइट में sanju baba के पोस्टर लगेंगे। और एक ही थिएटर है बांद्रा गेटी गैलेक्सी, क्योंकि ऐसा हम लोग बोलते पता नहीं मीडिया क्या बोलते हैं, अगर बांद्रा गेटी गैलेक्सी में पिक्चर हिट हुई तो पूरे इंडिया में पिक्चर हिट है, क्योंकि वहाँ का क्राउड हमारे जैसे रिक्शा वाले, स्लम एरिया वाले आते, जो पिक्चर जब चालू होते ना पहले ही चिल्लम चाली, गाली गलौज, सिटी बजना, वो क्राउड में पिक्चर देखने मजा आता है कि एक हीरोइन एक डायलॉग बोल रहे है, दूसरा डायलॉग ऑडियंस से ही कोई उसको चिपका रहा है, तो वो पिक्चर देखने मजा आ रहा है यार। तो गेटी में जाएंगे फर्स्ट डे फर्स्ट शो देखने 29 जून को।
तो सर कोई एक इमोशनल और एक हैप्पी वाला मोमेंट अगर आप पूरे ये जर्नी में आपके साथ हुआ होगा कि आप भूल ही नहीं सकते, वो इमोशनल मोमेंट और एक बहुत हैप्पी मोमेंट अगर शेयर करना चाहो।
हाँ, इमोशनल मोमेंट वही है भाई कि मैं तभी भी रिक्शा वाला था 2001 में, आज भी रिक्शा वाला हूँ। और मैं किसी के जरिए sanju baba के घर पे तब गया था जब सब लोग लाइन लगाते थे, तो काफ़ी सारे रिक्शा वाले आते थे, क्यों लाइन लगा रहे, इधर तो गरीब लोग लाइन लगाते, पर उनको क्या पता मेरा मम्मी एक बीमारी से जूझ रहा था, वो एडमिट और मुझे पैसे की ज़रूरत थी। काफ़ी सारे लोग हंसते थे, ये क्या भिखारी जैसा लाइन लगा ला है, चूते ऐसा लाइन लगा ला है, काफ़ी हंसते थे। तब मुझे भी शर्म आती, कभी बार होता था ऐसा रुमाल लगा के मैं उधर खड़ा रहता था, पर मुझे ज़रूरत थी। तो बहुत दुख होता था कि यार आज अपने पास क्यों इतने पैसे नहीं यार, क्यों मैं इतना फाइनेंशियली मजबूत क्यों नहीं हूँ, माँ के लिए इधर ये आना पड़ा और लाइन लगा, थोड़ा ये होता, दुख होता था। पर हैप्पी मोमेंट्स वो कि सबसे बड़ा ज़िंदगी की हैप्पी मोमेंट वही है कि sanju baba ने घर पे बुलाया, और दूसरी बार जो साजिद खान के शो पे मेरे रिक्शा में बैठे हैं, तो और जब भी वो कुछ कभी मुझे देखते तो सबसे पहले हाथ करके अरे कैसे है रे तू पूछते, तो बस अपना भगवान अपने को पूछ रहा है यार, तो बस और क्या चाहिए हैप्पी मोमेंट।
अगर sanju baba देख रहे होंगे तो उनके लिए आप क्या बोलना चाहोगे?
उनके लिए एक ही मैसेज है भाई कि बाबा अभी sanju तो आ गई, जल्द से जल्दी बस राजू सर के साथ वापस एक जल्द से जल्द मूवी करो, क्योंकि भूमि पिक्चर तो हमने देखी थी, आपने डैडी का रोल किया था, बहुत ही अच्छा बाकायदा रोल किया था। बट हम आपके एक्शन देखना चाहते, वो तोड़ फोड़, वो गांधीगिरी वापस एक बार देखना चाहते, शायद मुन्ना भाई 4 सीरीज वापस आवे। और मुझे ऐसा लगता है आप जल्दी आओ कि काफ़ी दिनों के पर्दे पे आपको देखे हुए, तो बस देखना चाहेंगे जल्द से जल्द बाबा को पर्दे पे।
Thank you sir, thank you very much.
Thank you. नमस्कार, मेरा नाम Sandeep Bacche है, मैं एक ऑटो रिक्शा ड्राइवर हूँ। जैसे मैंने इंटरव्यू दिया, अभी ये अगर मेरा इंटरव्यू आपको अच्छा लगा हो तो ये मैंने इंटरव्यू दिया है वायरल बॉलीवुड पे, तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और याद से कीजिए।